कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने आज नई दिल्ली में समाजिक न्याय सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि बीजेपी दलित और OBC की हिस्ट्री मिटाना चाहती है। कांग्रेस पार्टी के समाजिक न्याय सम्मेलन कार्यक्रम में राहुल गांधी ने कहा कि कांग्रेस का मेनिफेस्टो देखकर PM घबरा गए हैं। ये क्रांतिकारी घोषणा पत्र है। हमने जाति जनगणना कराने का वादा किया है। भाजपा दलित-OBC की हिस्ट्री को मिटाना चाहती है। आपकी हिस्ट्री की जड़ को एक बार फिर लगाना होगा। जाति जनगणना को कोई शक्ति नहीं रोक सकती है। मोदी ने 10 साल देश से कहा कि वो OBC है। जैसे ही मैंने जाति जनगणना की बात की तो मोदी बोलने लगे कि देश में सिर्फ दो जाति है, अमीर और गरीब। मैं कहता हूं कि गरीबों की लिस्ट निकालिए, उसमें आपको दलित, आदिवासी-OBC मिल जाएंगे, लेकिन अमीरों की लिस्ट में आपको ये तीनों समुदाय के लोग नहीं मिलेंगे।
मोदी जी ने 10 साल देश को कहा कि मैं OBC हूं। जैसे ही मैंने एक्सरे की बात की, जाति जनगणना की बात की, नरेंद्र मोदी कहते हैं जाति नहीं है। अरे जात नहीं है तो आप OBC कैसे? फिर आपको, फिर आपको उस टाइम कहना था मेरी तो कोई जात ही नहीं है। और फिर कहते हैं हिंदुस्तान में सिर्फ दो जात हैं, अमीर और गरीब। ठीक है, अगर आप ये बात मानते हो कि हिंदुस्तान में सिर्फ दो जात है, अमीर और गरीब, तो मैं आपसे कहता हूं कि गरीबों की लिस्ट निकालिए, उसमें आपको OBC, दलित, आदिवासी मिल जाएंगे, और अमीरों की लिस्ट निकालिए, उसमें आपको एक दलित, एक आदिवासी, एक पिछड़ा नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। तो ये मेरे लिए अब राजनीतिक मुद्दा नहीं है, ये आप बात समझ लीजिए। ये अब मेरा लाइफ का मिशन है। तो दो तीन चीजें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं और, और काम किस डायरेक्शन में करना चाहिए। सबसे पहले इसमें एक पॉलिटिकल डायरेक्शन है। पॉलिटिकल डायरेक्शन आपने मेनिफेस्टो में अच्छी तरह देख लिया है। आपने ही कहा कि मेनिफेस्टो क्रांतिकारी डॉक्यूमेंट है, उसमें एक्सरे है और उसमें जो इनकम इनइक्वालिटी नरेंद्र मोदी जी ने की है, जो 22 लोगों को उन्होंने 16 लाख करोड़ रुपए ट्रांसफर किया, थोड़ा सा पैसा, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा पैसा कांग्रेस पार्टी का मेनिफेस्टो वापस 90% को देने जा रही है। थोड़ा सा हमने, मतलब हमने, हमने कैलकुलेट करके, हमने कैलकुलेट करके 16 लाख करोड़ रुपए नहीं दिया, कैलकुलेट करके हमने जो हमें लगा, जो न्याय हमें लगा कि इतना, इतनी मदद करनी चाहिए, हमने मेनिफेस्टो में डाल दिया है।